Hello guys, welcome back to my channel. तो मैं यहाँ पर एक नॉर्मल रोटी बेल कर रख रही हूँ। इसको दो से तीन आवर तक हम सूखने के लिए रख लेंगे। मैंने यहाँ पर फोर टेबलस्पून चना दाल को वॉश करके लिया है। इसको हम 90 परसेंट अच्छे से पका लेंगे। ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से चॉप कर ले अपने पसंद के। साबुत गरम मसाले वन टेबल स्पून खसखस दो टेबल स्पून सूखे नारियल का पाउडर लिया है। सूखे नारियल का पाउडर और पॉपी सीड्स खसखस को हम ड्राई रोस्ट करके एक प्लेट में निकाल लेंगे। एक बर्तन में दो से तीन टेबलस्पून घी ऐड कर लें और यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स को हम अच्छे से रोस्ट करके एक प्लेट में निकाल लेंगे। किशमिश को जल्दी निकाल लेंगे हम एक साथ। किशमिश जो है जल्दी रोस्ट हो जाता है गाइस। तो मैं यहाँ पर सेम पैन में इलायची, लौंग और दालचीनी का टुकड़ा ऐड कर रही हूँ। फिर सेम घी में मैं यहाँ पर 600 हंड्रेड दूध ऐड कर रही हूँ। उसके बाद हम यहाँ पर सूखा नारियल का पाउडर और खसखस को ऐड कर लेंगे और अच्छे से पकाएँगे। तो हमारा चना दाल भी यहाँ पर अच्छे से गल चुका है, आपको मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ। तो 90 परसेंट गल चुकी है। तो पानी को निकाल कर हम सिर्फ दाल को यहाँ पर ऐड कर लेंगे इस स्टेज पर। आप इस मीठे को ज़रूर से ट्राई करें, बहुत इजी भी है बनाना और बच्चे भी बहुत शौक से खाते हैं गाइस। तो मैं यहाँ पर अच्छे से ऐड करने के बाद रोटी भी हमारी ऑलमोस्ट ड्राई हो चुकी है। वन एंड हाफ आवर मैंने इसको सुखा लिया था। फिर अपने पसंद के शेप में इसको कट कर ले। रोटी को जो है ज़्यादा मोटी भी ना बेले, ज़्यादा पतली भी नहीं, मीडियम बेले। फिर मैं यहाँ पर एक खजूर और छोटे छोटे पीसेस में कट करके रख लिया है। तो अब हम यहाँ पर चेक कर लेंगे। तो हमारे दूध में अच्छे से बॉईल आ चुकी है। तो मैं यहाँ पर चीनी ऐड करने के बाद यहाँ पर रोटी के पीसेस भी ऐड कर लूँगी। चीनी ऐड करने का क्लिप मिस हो चुका है गाइस। ड्राई फ्रूट्स भी आधे मैंने यहाँ पर ऐड करके 10 से 15 मिनट लो फ्लेम पर इसको दम होने के लिए रख लेंगे। हमारे रोटी के पीसेस भी अच्छे से पक जाएंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लें। तो हमारे सुत्रियाँ जो है ऑलमोस्ट डन हो चुके हैं गाइस। हम इसको DoodhKeSutriyan बोलते हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें, यूनिक रेसिपी है। मेरे बच्चों को तो काफ़ी पसंद आई। तो मैं यहाँ पर अभी डिश आउट कर रही हूँ। एकदम सिंपल और झटपट बनने वाली रेसिपी है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.